नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, एचपीपीएससी ने एचपी सेट जो 22 नवंबर 2020 को हुआ था, उसकी जो ऑफिशियल आंसर की है वो 27/11/2020 को ऑफिशियल वेबसाइट में डाल दी गई है। अगर आपने अभी तक अपनी जो ऑफिशियल आंसर की है वो चेक नहीं की है तो आप जो एचपीपीएससी की साइट है वहाँ पर जाके अपनी जो आंसर की है उसको अपलोड करके देख सकते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे दोस्तों कि जो अनुमानित कट ऑफ है हिंदी विषय की वो कितनी रहने वाली है, क्या पिछले साल की अपेक्षा अधिक है या फिर उससे कम है। और बहुत सारे प्रश्न जो स्टूडेंट्स मुझे कमेंट करके पूछ रहे थे कि सर कितने प्रतिशत पास होना, पास होने के लिए ज़रूरी है और क्या दोनों पेपर को मिला के 40% होना चाहिए या फिर दोनों पेपर क्वालिफाई करना ज़रूरी है। तो इन सब प्रश्नों के उत्तर हम आज इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जो प्रश्न जिनको हम क्लेम कर सकते थे उनको हम किस तरीके से क्लेम कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर सिंपल, सिंपली लिखा हुआ है इन्होंने नोट कि objections if any along with documentary proof, कि आपको कोई डॉक्यूमेंट्री जो प्रूफ है वो देना पड़ेगा, है ना, कि जि-, जिस बुक से आपको लग रहा है कि ये ऑथेंटिक बुक है, यहाँ से मैं इसको चैलेंज कर सकता हूँ विद प्रूफ, ठीक है। In respect of key received in the office of the commission from the candidates in person by post through courier. तो देखिए आप खुद भी जाके देख सकते हैं या फिर बाय पोस्ट भी कर सकते हैं, फिर उसके बाद थ्रू कुरियर के ज़रिए भी आप अपना जो, अ, प्रूफ है वो भेज सकते हैं अपने आंसर के साथ अपना रोल नंबर डाल के, ठीक है। विद इन सेवन डेज, है ना, तो सात दिन के अंदर अंदर ही आपको जो भी चैलेंज करना है क्वेश्चन उसको कर सकते हैं, उसके बाद नहीं, अप टू 4/12/2020, मतलब 4 दिसंबर 2020 शाम 5 बजे तक आप ये कर सकते हैं और उसके बाद ये क्लोज कर दिया जाएगा, ठीक है। तो देखिए इन्होंने साफ कह दिया है कि 7 दिन के भीतर भीतर ही आप चैलेंज कर सकते हैं, उसके बाद नहीं। हालांकि बहुत ज़्यादा टाइम है, अगर आप देखते हैं कि नेट में तो ये सिर्फ 2 दिन का ही टाइम दिया जाता है, नेट में यहाँ पर 7 दिन का टाइम दिया है। तो आप अच्छे से जिस प्रश्न का उत्तर आपको लग रहा है कि वो डाउट में है या फिर उसके जो गलत आंसर दिए गए हैं एचपीपीएससी के द्वारा, तो आप उनको जो है चैलेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो no email other model of receipt of the objection will be entertained. जो ईमेल है अदर मोड है वो उसमें मान्य नहीं है, पहले ये ईमेल से मान जाते थे, लेकिन इस बार इन्होंने क्या माना है कि आपको पर्सनली या फिर बाय पोस्ट या फिर कुरियर के जरिए इसको भेजना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों आगे अब हम देख लेते हैं कि कितने नंबर पर पास होता है सेट, है ना। तो देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि जो 6% अपीयरिंग का है, ठीक है, वही स्टूडेंट क्या है क्वालिफाई करेंगे सेट, है ना। सबसे पहले क्या करेंगे कि जो जितने भी विद्यार्थी परीक्षा में बैठे हैं उनका जो छः परसेंट लिया जाएगा, जो टॉप के सिक्स परसेंट रहे, मतलब जो टॉप में रहेंगे छः परसेंट है ना, वो होंगे क्वालिफाई। उसके बाद देखिए passing marks of unreserved and EWS category. तो देखिए जो पासिंग मार्क्स हैं जनरल कैटेगरी के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए वो कितना है, वो आपका फोर्टी परसेंट है कि आपको चालीस परसेंट मार्क्स लाने पड़ेंगे। ऐसा नहीं है कि आपने चालीस परसेंट से कम मार्क्स ले लिए और आप जो है क्वालिफाई कर जाएंगे, ऐसा नहीं है, आपको चालीस परसेंट लेने ही पड़ेंगे। वो बात की बात है फिर कि वो कट ऑफ कितनी रहती है। नेक्स्ट है देखिए passing marks of S C, O B C and S T category, तो इनके लिए है कितना, थर्टी फाइव परसेंट, ठीक है। तो फाइव परसेंट का यहाँ पर क्या है, रिलैक्सेशन है। नेक्स्ट है देखिए वैलिडिटी ऑफ सेट सर्टिफिकेट। तो एक बार अगर आप सेट क्वालिफाई कर लेते हैं तो वो उसकी जो वैलिडिटी है वो कितनी होती है, तो ये आपका लाइफ टाइम है। आप एक बार अगर सेट क्लियर कर लेते हैं तो आपके जो सर्टिफिकेट की वैलिडिटी है वो मान्य है पूरे के पूरे ज़िंदगी के लिए, और आप किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में उसके बाद पढ़ा सकते हैं हिमाचल स्टेट में अगर आपके पास सेट है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर एक चीज़ और है कि कुछ एक स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि क्या एक पेपर क्वालिफाई करना ज़रूर ज़रूरी है या दोनों क्वालिफाई करना ज़रूरी है। तो पहले ऐसा होता था कि आपको जो है दोनों के दोनों पेपरों में क्या है चालीस परसेंट लाना ज़रूरी होता था जनरल कैटेगरी के लिए, ठीक है। लेकिन अब दोनों को मिला के आपका क्या है कि फोर्टी परसेंट मार्क्स लाना बहुत ज़रूरी है और उसके बाद ही आपके जो है जो कट ऑफ है वो देखी जाती है। तो ऐसा नहीं है कि मान लीजिए आप पहले पेपर में अठारह ही ले रहे हैं लेकिन दूसरे में आप अच्छे मार्क्स ले रहे हैं तो क्या है आप क्वालिफाई कर जाएंगे। बस कुल मिला के आपका कितना बनना चाहिए, फोर्टी परसेंट से ऊपर बनना चाहिए जनरल के लिए और थर्टी फाइव परसेंट जो अदर कैटेगरीज हैं उनके लिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि जुलाई 2019 में जो कट ऑफ थी वो कितनी थी हमारी हिंदी विषय की। अगर हम बात करें हिंदी विषय की अनरिजर्व की तो वो गया था 47.33 और हाईएस्ट जो मार्क्स थे देखिए वो थे 55.33। तो देखिए इससे पहले जो 2017 वाला सेट की परीक्षा हुई थी हिंदी की, और उसमें जो हम परसेंटेज देखते हैं लगभग 74 से भी ऊपर उसकी कट ऑफ थी। लेकिन इस बार क्या है कि जो हमारी कट ऑफ है देखिए वो बहुत नीचे रह गई थी 2019 में। अब देखिए जो कट ऑफ है वो नीचे रहने के चांसेस क्यों बढ़ते हैं। देखिए होता क्या है कि जब परीक्षा बहुत मुश्किल होती है या ज़्यादा टफ प्रश्न पूछ लिए जाते हैं तो उस वक्त जो हमारी परसेंटेज ऑफ कट ऑफ है वो बहुत नीचे आ जाती है, है ना। और कुछ एक लोग ये भी कहते हैं कि दूसरी चीज़ ये भी है इस बार कि इस बार जो परीक्षा है वो बहुत कम छात्रों ने दी है, तो इस वजह से जो परसेंटेज ऑफ कट ऑफ है वो थोड़ा ऊपर जा सकता है, क्योंकि जब परीक्षा कम बच्चे देते हैं तो वही बच्चे परीक्षा देने आते हैं जिनकी तैयारियां बेहतर हों और जो अच्छे तरीके से एग्ज़ाम को सही मायने में क्रैक करना चाहते हों। तो आप देखें कि इस बार लगभग छब्बीस हज़ार स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया था, लेकिन उनमें से लगभग ग्यारह या दस हज़ार के बीच ही छात्रों ने जो है परीक्षा दी है। लेकिन यहाँ पर देखने वाली बात ये भी है कि अगर परीक्षा मुश्किल है तो वो सब के लिए क्या है, मार्क्स नीचे ही रहेंगे। दूसरी चीज़ ये भी है। तो देखिए 2019 में भी इसी के चलते जो हमारी परसेंटेज ऑफ कट ऑफ थी वो 74 से घटकर कहाँ पहुँच गई थी, 47 पहुँच गई थी। ठीक है, वहीं अगर हम बात करें देखिए ओबीसी की, तो वहाँ पर 42.67, मतलब जितनी भी अदर कैटेगरीज थी वो 42.67 पे ही आके सिमट गई थी। ठीक है, तो इसके अलावा देखिए पिछले साल जो ईडब्ल्यूएस हमारी एक और कैटेगरी जोड़ी इस बार जोड़ी गई है, वो पिछले साल नहीं थी। ठीक है, तो ये था दोस्तों कि जुलाई 2019 में कट ऑफ क्या रही थी और इस बार जो है कट ऑफ क्या रहने वाली है वो हम देखते हैं। चलिए देखिए, सबसे पहले अगर हम expected cut off Hindi set 2020 की जो बात करें तो अगर हम अनरिजर्व देखें तो इस बार का जो परीक्षा थी वो पिछली बार की परीक्षा से थोड़ा सा जो सेकंड पेपर था ज़्यादा टफ था, और इसी के चलते बहुत सारे स्टूडेंट्स जिनके मुझ तक मैसेजेस आए ईमेल्स के जरिए जिनसे पता किया, तो मैक्सिमम बच्चा 40 से लेकर के 45, 46 इतने ही मार्क्स बता रहा है मैक्सिमम ऑफ द स्टूडेंट्स. तो देखिए यहाँ पर जो इस बार परसेंटेज ऑफ कट ऑफ है हिंदी का, मुझे लगता है पिछले साल से एक आधा परसेंट कम या एक आधा परसेंट ही ऊपर जा सकता है, इससे ज़्यादा नहीं रहने वाली है। और जितने हाईएस्ट मार्क्स पिछले साल आए थे उतने के आसपास ही रहने वाले हैं हाईएस्ट मार्क्स। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर मैंने जो अपनी एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ रखी है, जो मेरे अनुसार जो मुझे लगा, जिन लोगों से मैंने बातचीत की उसके बाद मैं ये चीज़ बता रहा हूँ। हालांकि कोई ऑफिशियल नहीं है, आप इसको मान सकते हैं नहीं मान सकते हैं, वो आप पर डिपेंड करता है। अगर आपको लगता है कि आपके मार्क्स दोस्तों इससे ज़्यादा हैं तब भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं, ताकि हम और बेहतर तरीके से इसको क्लैरिफाई कर सकें। तो देखिए जो हाईएस्ट हैं वो मैंने 55% तक मान के चल रहा हूँ कि इतने हाईएस्ट मार्क्स आ सकते हैं। और नेक्स्ट देखिए जो अनरिजर्व कैटेगरी की जो परसेंटेज ऑफ कट ऑफ है वो 46.33 से 48% तक जा सकती है। ठीक है, अगर हम बात करें ओबीसी की तो देखिए ओबीसी की जो परसेंटेज ऑफ कट ऑफ है देखिए ये रहेगा आपका 40% से लेकर के 42%। ठीक है, नेक्स्ट देखिए एससी और एसटी, तो इनकी भी मैं इतनी ही मान के चल रहा हूं कि इनका जो कट ऑफ है वो भी इतना ही रहने वाला है। पीडब्ल्यूडी थोड़ा सा बढ़ सकता है या घट सकता है, इस पर कोई श्योर नहीं कहा जा सकता क्योंकि ये कई बार परीक्षा में बैठे ही कम छात्र होते हैं, तो ऊपर जा सकती है पीडब्ल्यूडी की जो परसेंटेज ऑफ कट ऑफ है। इसके साथ ही साथ अगर हम ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में इस बार की जो परसेंटेज ऑफ कट ऑफ है मुझे लगता है वो फोर्टी फाइव के आसपास रहने वाली है, इसके ऊपर नहीं जाने वाली है। अगर आप इतने तक मार्क्स ला रहे हैं दोस्तों तो आप सिक्योर हैं, और इससे ऊपर लाते हैं तो वो मच बेटर है। तो आई होप आप लोगों ने सबने अच्छा स्कोर इसमें किया होगा, क्योंकि पेपर बहुत मुश्किल था। तो ऐसे में ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। परसेंटेज ऑफ कट ऑफ है वो सबके लिए नीचे आ जाएगी, सिर्फ एक या दो स्टूडेंट्स के लिए नीचे नहीं रहने वाली है। अगर आप हिंदी विषय से नेट सेट या किसी अन्य परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं दोस्तों, तो आप Hindi Sahitya warta चैनल के साथ जुड़िए और वहाँ पर हम कंप्लीट तैयारियाँ करवाते हैं यूजीसी नेट की। ठीक है, तो चलिए दोस्तों फिलहाल आज के लिए इतना ही। होप फॉर द बेस्ट. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।